वेल्कम बैक तो फिजिए तरफी जुनून चैनल और टोपिक इस हैपी हाइपोग्जिया वाट इस हैपी हाइपोग्जिया डिकोडिंग दा मिस्ट्री बिहाइं वाइ ओक्सिजन लेवल डिकलाइन इन कोविड-19 पेशेंट्स जो कोविड-19 के पेशेंट्स हैं उनके अंद करें आप अपने हाथ दोएं यूज हैं सैनिटाइजर का यूज करें विए ये मास्क प्रोपर ली मास्क पहने डों टच यूर फेस बार बार अपने आंखों अपने मूँ पे हाथ ना लगाएं कवर यूर स्नीज जिज एंड कॉफ्स जब आप खास रहें या चीक रहें त आप कवर करें अवाइड क्लोज कॉंटेक्ट आप अपना एक डिस्टेंस मेंटेन करें यूज और ओन सप्लीज ओके आप अपनी चीचा जो भी हैं जो स्टूडेंट्स हैं या फिर ऑफिस वरकर से वह अपना समान परस्नल समान यूज करें यूर एलेक्ट्रोनिक्स आप जो भी electronic devices हैं उनको frequently sanitize करें. Next is remember to wash your hands. बार बार अपने हाथ होएं. When the world woke up to COVID-19, the pandemic that has stalled our lives and thrown normalcy out of gear for the last few months. The widely reported symptoms were quite common in nature. It was often indicated that mild symptoms would be mimic the regular flu, cold cough. तो जो pandemic, COVID-19 pandemic था, वो कुछ मन्स से आ रहा है. उसके कुछ symptoms थे, जैसे की regular flu हो रहा था, पेशेंट्स में cold cough ये symptoms आ रहे थे. It could escalate into pneumonia और breathlessness. तो अगर ज़्यादा ही problem बढ़ रहे हैं, तो pneumonia और breathlessness की problem भी आ रही थी. breathlessness के उपर हमने वीडियो पहले भी बनाई है. वो आप दे सकते हैं, कि अगर किसी को feeling हो रही है breathlessness की, तो वो कैसे उसको positions के according change कर सकता है और कम कर सकता है. आपको फिर से याद दिलवा रहे हैं, कि आप जब भी बी कफ और सकता है, प्लीज करें, तो प्लीज कवर यूर माउथ. प्लीज वीर आ मास्क, तो आप मास्क पहने रखें. तन वी कम तू दा है पोग्जया, रएफर्टो वेरी लो ओक्सीजन लेवल इन दा बलाइट, दा नॉर्मल ओक्सीजन साचुरेशन इन दा बलाइट स्टीम ऑफ ए हल्दी परसें इस अबो 95 परसेंट, बट इन कोवेट पेशेंट्स दिस्पले डिंजरस डिक्लाइट अफ एस लेस एस फुर्टी परसेंट, जो normal आपका बलाइट Agr ओक्सीजन साचुरेशन लेवल रहता है बलाइट के अंदर 95 परसेंट रहता है , लेकिन जोभी दशिए autonomous पेशेंट पेशेंट्स हैं इन के अंदर जो डिक्लाइन है जो ओक्सीजन साचुरेशन और डिकLाइट हो 40 परसेंट हो जाता है , while hypoxia is a warning signal for immature failure of vital body organs like the kidney, brain, heart and is usually accompanied by prominent breathlessness. Happy hypoxia does not prompt any such obvious external signs. जो hypoxia की condition होती है, simple, उसमें बहुत सारे warning signals रहते हैं जैसे की immature failure हो जाता है, vital body organs का like kidney, brain or heart लेकिन लेकिन जो happy hypoxia, that's why its name is happy hypoxia तो happy hypoxia में क्या है, कोई external sign आपको नहीं दिख रहा है. As a result, in the initial stage of sickness, the COVID-19 patient on the outside appear to be alright and happy. तो जो patient है, वो alright दिखेगा, happy दिखेगा. तो अब आप सोच रहोंगे, कि फिर हमें पता कैसे चलेगा, कि यह happy hypoxia की condition है. Stay tuned, अभी आगे हम बताएंगे इसके बारे में. Please wait here, आप अपने जो sleepers हैं, जो आप shoes पहन रहे हैं, वो आप बहार ही निकाल दीजिए. क्यों, क्योंकि वो भी जो है virus को आपके घर तक ले के आ सकते हैं. Why do oxygen level decrease in coronavirus infected patient? यह सब के दिमाग में चल रहा है कि oxygen level को कैसे decrease कर रहा है? तो आईए हम इसके बारे में पढ़ते हैं. Cogulation, coglation क्या होता है? Blood के अंदर जो है, वो coglation एक process होती है. और more simply widespread clotting, वहाँ पे clotting formation हो जाती है, that takes place in the complex network of small blood vessels in the lungs. Lungs के अंदर जाके, जो small blood vessels है, वहाँ पे clotting हो जाएगी, is considered by majority of researchers and medical experts to be the primary cause of happy hypoxia. तो happy hypoxia का main कारण क्या है? बहुत सारी medical expert reports हैं, उनके according कि lungs में जो small blood vessels हैं, वहाँ पे clotting हो रही है, blood clots बन रहे हैं, गाठे बन जाना, आप easy भाषा में समझे, तो गाठे बन जा रही हैं. How to identify happy hypoxia in people who are asymptomatic or have only mild symptom of COVID-19? First, even while portraying only minor symptoms of COVID-19, मतलब थोड़े बहुत symptom है COVID-19 के, such as cough, sore throat, fever, headache, without any perceivable breathing difficulty. अच्छा, इसको लोग क्या समझ रहे हैं? कि नहीं नहीं, AC में सोया था, जो खाम हो गया, अरे थंडा पानी पी लिया था, तो गले में दर्द होने लगया, थोड़ा headache हो रहा है. और आपको अगर इन में से कोई भी symptom आ रहा है, यू शुड़ चेक यूर COVID-19 पॉजिटिव रिजल्ट पॉजिटिव और यूर नेगिटिव आप पॉजिटिव हैं या नेगिटिव हैं या आप जरूर चेक करवा लिजे, और बार बार आपको अपना blood oxygen level है, वो major करना है pulse oximeter से, जिनको कम symptoms हैं. second, color of the lips changes from natural shade to appear blue, कुछ लोगों में ये बहुत पाया जा रहा है और बहुत सारे लोगों की इसके कारण death भी हो रही है, तो please आप इसको आप share करें, ताकि लोगों को इसके बारे में awareness हो और आप immediately doctor से check-up करवाईए, while skin discoloration occur from the original tone to red purple appearance, कुछ लोगों को red और purple जो है वो पैचिस से बन जा रहे हैं skin के उपर, so आपको अपना oxygen level बार बार measure करना है और देखना है, persistent sweating even when not performing arduous exercise routine और hot surrounding is yet another red signal for low blood oxygen levels, तो अगर आपको बार-बार sweating हो रही है, तो भी आप कुछ ऐसा कुछ काम नहीं कर रहे हैं, और आपको sweating हो रही है तो आपका एक और कारण है कि आपका blood oxygen level lower है, तो इन तीन कारणों में से कोई जूरूरी नहीं है कि आपको तीनों ही होंगे, कोई एक हो सकता है तो प्लीज आप अपना oxygen level major करें अगर आपको इन में से तीनों में से कोई भी चीज आपके सामने आ रही है या फिर आपके कोई family member है friend है उन में से किसी को ये चीज सामने आ रही है तो प्लीज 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 ओक्सीमीटर आप ले लिजिए और blood oxygen level जो है 1200, 1300, maximum 1500, उससे ज़्यादा आप ना ले, क्योंकि इतने का ही होता है, wipe down between uses, लाइक आप phone use कर रहे हैं बार-बार, और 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 चीज़ों पर भी हाथ लगाते रहते हैं, तो इसलिए आप अपना phone बार-बार sanitize कीजिए, avoid shaking hands, high-fives and hugs, तो आप यह avoid कीजिए, क्योंकि यह close contacts है, Thank you so much for watching this, please share this, ताकि जो और लोग हैं, जो aware नहीं हैं, जो यह देख नहीं पा रहे हैं, वो भी यह चीज़ देखें, सीखें, समझें, ताकि उन लोगों तक यह चीज़ पहुंच सकें, Thank you for being a Physiotherapy Junoon member, and stay healthy, stay safe, stay at home.